तो आईए आज के house plan की बात कर लेते हैं आज का house plan 30 by 45 feet का है और 1350 square feet का ये area है अगर इसके costing की बात की जाए तो आपको 36 लाख रूपे तक की costing आ सकती है और इसके बाकी की details आपके सामने आ रही होंगी आप इसमें देख सकते हैं और house की 3 side other properties रहेंगी अगर आप इसका 2D layout डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका link आपको नीचे description में मिल जाएगा इसका plan paid है और जो इसकी payments की details हैं वो आपको नीचे मिल जाएंगी आप इसको वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं हाँ तो दोस्तों आईए आज के house की और बढ़ते हैं और हम देखते हैं कि आपको house में क्या कुछ देखने को मिल जाता है इसी के साथ आप हमारे चैनल को subscribe भी कर दीजिए और आप हमारी वीडियो को like भी कर दीजिए क्योंकि आपको अच्छे content इसी चैनल पर मिलते रहेंगे आप हमें इस्टाग्राम पर भी follow कर सकते हैं मों उसका link नीचे description में देदूमा आप जाके एक बार उसको check कर लिजिए और दोस्तों आपको main gate से entry लेते ही आपको अच्छी खासी parking देखने को मिल जाएगी और इस parking में आप अपनी एक कार अराम से कड़ी आप कर सकते हैं और आप इसका उपर का भी design देख सकते हैं उपर हमने louver दिये हैं और दोस्तों इसी के साथ आप सामने देख सकते हैं आपको pedestrian अलग से देखने को मिल जाता है और दोस्तों आपको house के front में भी open space देखने को मिल जाएगा दोस्तों इसी के साथ हम entry लेंगे हमारे house के drawing room area में आप drawing room area को सामने देख सकते हैं आप इसके ceiling design देख सकते हैं अगर हम इसके overall look की बात करें तो आपको एक बहुत अच्छा look देखने को मिल जाता है और दोस्तों हमने house की privacy को देखते हुए हमने इस drawing room को थोड़ा अलग रखा है अगर हम इससे आगे चलते हैं तो हम आपको अभी दिखाते हैं हमारे house का common toilet आप देख सकते हैं वीडियो में आगे और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को like ज़रूर कर दीजिएगा इसके बाद हम हमारे house के parking area से entry लेंगे house के living plus dining area में आप देख सकते हैं आप इसके उपर के ceiling design देख सकते हैं और दोस्तों अगर मैं इसके overall look की बात करूँ तो आपको एक बहुत अच्छा look देखने को मिल जाएगा आप सामने इसका vanity देख सकते हैं और जो आपको stair का block है वो आपको अलग से देखने को मिल जाता है और आप इसका back ball design भी देख सकते हैं आप ने back ball design में wallpaper और mirror का use किया है आप देख सकते हैं ये एक देखने में एक अच्छा combination लगता है इससे आगे बढ़े तो आप देख सकते हैं आपको हमारे house का kitchen area देखने को मिल जाएगा और जो kitchen के cabinets हैं हमने इसको dual tone में रखा है आप देख सकते हैं इसका भी देखने में एक look आपको अच्छा मिल जाएगा अगर हम इससे आगे बढ़ेंगे तो आप देख सकते हैं आपको मिल जाता है हमारे house का OTS area और जो OTS का area है OTS का area भी आपको spacious देखने को मिल जाएगा और जो house के अंदर के room बगएरा हैं उनकी ventilation इसी OTS से होएगी और दोस्तों इसी के साथ आगे बढ़ते हुए अभी हम चलते हैं हमारे house के first bedroom की तरफ आप देख सकते हैं आप इसके उपर की ceiling design देख सकते हैं आपको इस room में आपको अच्छा खासा wardrobe देखने को मिल जाएगा आपको इस room के साथ attached toilet भी देखने को मिल जाएगा आप video में आगे देख सकते हैं इसी के साथ आगे बढ़ते हुए हम चलते हैं हमारे house के first floor की और और आप stair के नीचे का area देख सकते हैं आपको यहाँ पर space मिल जाता है आप इस जगया को अपने हिसाब से इस्तमाल में ले सकते हैं और इसी के साथ अभी हम ऊपर चलेंगे अभी हमने उपर एंट्री ले लिए है उपर एंट्री लेते ही आपको सामने family lounge area देखने को मिल जाएगा हमने आपको first floor पर पूजा रोम भी provide किया है आप देख सकते हैं जो family lounge का back ball design है उस पर आपको stuko देखने को मिल जाएगा अभी के साथ आप देख सकते हैं और जो हमारा house का family lounge है उसके साथ आपको attach balcony भी मिल जाएगी और जो ये हमारे house की balcony है, balcony भी आपको अच्छी spacious देखने को मिल जाती है तो इसी की साथ आगए बढ़ते हुए हम चलते हैं हमारे house के first floor के common toilet के और आप देख सकते हैं ये toilet भी आपको same ground floor की तरह उपर देखने को मिल जाता है तो इससे आगे बढ़ते हुए अभी हम चलेंगे हमारे house के second bedroom की तरफ आप देख सकते हैं आप इसके ceiling design देख सकते हैं आपको देखने में काफी अच्छा overall look मिल जाता है और इसमें भी आपको अच्छी wardrobe देखने को मिल जाएगी और जो ये room है इसकी एक अच्छी बात ये ह है कि इसके साथ भी आपको attach balcony देखने को मिल जाएगी तो इसके बाद आगे बढ़ते हुए हम चलते हैं हमारे house के third bedroom की तरफ आपको यहाँ पे back wall पे wallpaper देखने को मिल जाएगा और इसमें भी आपको wardrobe देखने को मिल जाएगी और सामने TV पैनल मिल जाएगा और OTS से इसकी ventilation होगी और इस room के साथ आपको attach toilet भी मिल जाएगा अभी हम चलेंगे हमारे house के fourth bedroom की तरफ fourth bedroom में आप देख सकते हैं आप इसकी ceiling design देख लीजिए आपको overall एक अच्छा look देखने को मिल जाएगा और ये room भी आपको spacious दिखने को मिल जाता है इसमें भी अच्छे wardrobe मिल जाएगे और जो इस room की ventilation है वो भी आपको OTS से होती हुई सामने दिख जाएगे हाँ तो दोस्तों अभी बार यह है हमारे house के second floor यानि हमारे house के terrace area की तरफ हम चलते हैं अभी सीडियों से होते हुए सीडियों पर भी आपको अच्छा space मिल जाएगा अभी हम आ चुके हैं हमारे house के terrace area की तरफ तो अभी आप सामने देख सकते हैं सामने आपको परगोला मिल जाता है और अच्छा sitting area देखने को मिल जाता है आप इसमें आगे देख रहे होंगे साइड में देखें तो आपको OTS area दिखेगा OTS के ऊपर हमने एक जाल प्रोवाइड किया है आप चाहें तो आप इसको cover भी कर सकते हैं तो दोस्तों आज का जो हमारा overall house था वो हमने आपको दिखा दिया है अभी आप हमारी वीडियो को लाइक कीजिए क्योंकि हमें भी आगे वीडियो बनाने के लिए motivation मिलता है तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे चनल को subscribe भी कीजिए क्योंकि हम आपके लिए इसी तरह के अच्छे अच्छे content लेकर आते रहते हैं अगर आप इसका 2D layout डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका link आपको नीचे description में मिल जाएगा और ये plan paid है इसकी payments की details हैं वो आपको नीचे description में मिल जाएंगी आप वहां से जाकर इसको डाउनल कर सकते हैं अगर आप इसका detailed plan डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका link भी आपको नीचे मिल जाएगा नमस्कार झाल